देखिए, सबसे पहले ये समझिए कि अगर व्यायाम करने वाले की लड़ाई किसी से भी हो जाए तो उसकी हार नहीं होती और वो सामने वाले को चाहे तो बिल्कुल तोड़ कर रख सकता है। व्यायाम करने वाला व्यक्ति जो होता है वो जला हुआ, कच्चा, कैसा ही खराब भोजन क्यों ना हो, चाहे उसके प्रकृति के खिलाफ ही हो, पूरा का पूरा पचा लेता है और उसको कोई भी नुकसान नहीं होता है। देखिए, व्यायाम से शरीर बढ़ता है, शरीर की पूरी सुंदरता बढ़ती है, अंग अंग सुडौल होता है, आलस्य दूर रहता है, शरीर में तीनों दोषों की शुद्धि होती है। व्यायाम करने वाले पर बुढ़ापा आक्रमण नहीं करता। देखिए, शरीर का हाड़ मांस पूरा का पूरा अंग जो है स्थिर रहता है। थकावट, गर्मी, सर्दी, प्यास इत्यादि सहने की शक्ति जो है व्यायाम से ही आती है। देखिए, अच्छा स्वास्थ्य, लंबी उम्र, बल और सुख की प्राप्ति होती है। देखिए, जो निरोगी है वो सबसे भाग्यशाली है। स्वास्थ्य से ही सभी कार्य सिद्ध होते हैं। जो व्यायाम से होने वाले पसीने से लथपथ होकर दोनों पैरों को ऊपर उठाकर व्यायाम करता है, उसके पास रोग उसी प्रकार नहीं जाता जिस प्रकार गरुड़ के पास सांप नहीं जाता। ये भी एक सवाल होता है कि व्यायाम की शुरुआत कब करनी चाहिए। तो देखिए, व्यायाम की शुरुआत पंद्रह साल से लेकर अट्ठारह साल की उम्र तक शुरू कर देना चाहिए। इस वक्त मसल्स जल्दी बनते हैं और ताकत बढ़ती चली जाती है। देखिए, इसका कारण एक ये भी है कि इस समय जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स होता है वो बहुत ही ज़्यादा प्रोड्यूस होता है, एकदम पीक पर होता है।